हेलो फ्रेंड्स, तो हम देख रहे थे अपनी pharmacognosy second B pharmacy fifth semester और हमारी जो है यूनिट फर्स्ट चल रही थी। तो यूनिट फर्स्ट में जो हमारा आज का टॉपिक है वो क्या है, यहाँ पर study of utilization of radioactive isotopes in the investigation of biogenetic studies. अब आप लोगों के मन में आ रहा होगा ये क्या ही चीज़ है, कैसे, मतलब कुछ टॉपिक ऐसे होते हैं ना जिसका नाम देख के एकदम मन हट जाता है कि यार इसको नहीं पढ़ना, लगता है ना ऐसा। तो बस आप फिक्र मत कीजिए, अभी आपको सारा कुछ जो है एकदम क्लियर बताने वाले हैं। बस रिक्वेस्ट आपसे इतनी सी है कि अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हो तो वो जाके आप पहले देख लेना, क्योंकि ऐसा होता है ना कि अगर आप सिक्वेंस बाय देखेंगे आपको सारा कुछ बहुत अच्छे समझ आएगा। और बाकी और सब्जेक्ट है उनकी भी प्ले वगैरह बन चुकी हैं और वो सबकी जो लिंक होगी वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप वहाँ जाइए, विजिट कीजिए और सारा कुछ जो है अच्छे से देखिए। चलिए बात करते हैं। तो आज जो हमारा ये टॉपिक है, इस टॉपिक को पहले हम समझते हैं कि ये हमसे कहना क्या चाहता है और इसको हम पढ़ क्यों रहे हैं यहाँ पर, और ये बातें समझ आएंगी then हम इस टॉपिक के अंदर की चीज़ों को देखेंगे। देखो सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा है, study of utilization of radioactive isotopes in the investigation of biogenetic study. सबसे पहले हम यहाँ पकड़ते हैं इस वर्ड को। तो देखो यहाँ पर आपको एक वर्ड दिख रहा होगा, ये मैंने वही लिखा है सेम, इन्वेस्टिगेशन। अब इन्वेस्टिगेशन से आप क्या समझते हैं? आपने मूवीज़ वगैरह में देखा होगा, जैसे मान लो कहीं चोरी हो गई या किसी का कहीं मर्डर हो जाता है तो पुलिस क्या कहती है, भाई इन्वेस्टिगेशन चल रही है। इसका मतलब क्या है, पुलिस उस मतलब जो हमारा चोर होगा या जो कातिल होगा उसका पता लगा रहे हैं। यानी कि यहाँ सिंपल देखा जाए इन्वेस्टिगेशन का मतलब क्या है, तहकीकात करना या फिर पता लगाना किसी भी चीज़ का, किसी भी उस चीज़ का। तो यहाँ पर भी हमारी क्या हो रही है, इन्वेस्टिगेशन हो रही है, लेकिन हो किस चीज़ की रही है यहाँ पर, biogenetic studies की हो रही है। तो अब हमको समझना है कि ये बायोजेनेटिक एक्चुअल में चीज़ क्या होती है। तो देखो अगर हम इस वर्ड से निकालेंगे तो बायो प्लस जेनेटिक, यानी कि बायो से हमारा बायोलॉजी बन रहा है और जेनेटिक आपको पता ही है, यानी कि जो हमें पेरेंट्स के द्वारा जो जीन्स वगैरह हमारे अंदर आते हैं उसके द्वारा जो नई पीढ़ी का जन्म होता है उसी को हम यहाँ क्या बोलते हैं, जेनेटिक बोलते हैं। और बायोलॉजी से वर्ड से क्या है, इनसाइड the living beings, यानी कि हम यहाँ कह सकते हैं कि यहाँ पर हम वो चीज़ों के बारे में स्टडी कर रहे हैं जो हमारी बॉडी के अंदर हो रही है और उस चीज़ से क्या हो रहा है, कोई नई चीज़ हमारी क्या ले रही है, बन रही है। ठीक है, जेनेटिक का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, फॉर्मेशन ऑफ वन मतलब another living beings from another form, यानी कि एक लिविंग बीइंग से दूसरा लिविंग बीइंग यहाँ पर क्या हो रहा है, बन रहा है, इसको यहाँ जेनेटिक से डिनोट किया गया है। तो यहाँ पर पूरा जो बायोजेनेटिक मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा किसी लिविंग बींग्स के अंदर किसी चीज़ की क्या हो रही है, फॉर्मेशन हो रही है, बन रही है। अब देखो ये हमारा जो पूरा सब्जेक्ट है वो किसका, मतलब जो हमारी यूनिट है वो किसकी, हमारी metabolic pathways की। और उसमें हमने क्या क्या देखा था, Shikimic acid pathway, acetate pathway और तीसरा हमारा था Amino acid pathway. उन तीनों के द्वारा क्या हो रहा था, हमें सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स मिल रहे थे और जो हमारे कुछ कुछ प्राइमरी मेटाबोलाइट्स भी उसके अंदर जो फॉर्म हो रहे थे। तो अगर हम सिंपल बात हम बोलें तो बायोजेनेटिक को हम क्या बोल सकते हैं कि it is the study of a metabolic pathway in plants from which we मतलब get the primary metabolites and secondary metabolite. यानी कि सिंपली बोलें तो हमको प्राइमरी और सेकेंडरी मेटाबोलाइट जिन पाथवे के द्वारा हमको मिल रहे हैं हमारे प्लांट्स के अंदर, उन्हीं पाथवे को हमें क्या करना है, यहाँ पर इन्वेस्टिगेट करना है, यानी कि उनको क्या करना है, हमें यहाँ इन्वेस्टिगेशन करनी है। अब आप ये तो समझ गए कि भाई biogenetic स्टडी क्या है, इन्वेस्टिगेशन क्या है, मतलब biogenetic स्टडी में हमको जो हमारे पाथवे हैं, metabolic pathways हैं, उनके बारे में हमको कुछ पता लगाना है। अब बात आती कि भाई क्या पता लगाना है, कैसे पता लगाना है। तो देखो इसके लिए ना मैं आपको पहले अपने पुरानी चीज़ें कुछ दिखाता हूँ जो हमने फर्स्ट लेक्चर में यहाँ पर जो है स्टडी की थी।
तो जैसे देखिए ये हमारा है बेसिक metabolic pathway, और अगर आपको याद हो यहाँ पर क्या हो रहा था, C O two plus H two से कार्बोहाइड्रेट यानी कि ग्लूकोज बन रहा था। Then वहाँ से एक साइकिल चली ग्लाइकोलिसिस, एक साइकिल चली हेक्सोज मोनोफॉस्फेट पाथवे यानी कि पेंटोज फॉस्फेट पाथवे, और बाकी और भी साइकिल मतलब सॉरी पाथवे चल रहे हैं यहाँ पर, ग्लाइकोलिसिस साइकिल थी, बाकी सब पाथवेज हैं। तो यहाँ तो ये चल चल के हमारे यहाँ पर क्या है, कुछ कुछ हमको प्रोडक्ट मिल रहा है। जैसे देखो यहाँ पर हमको जो हमारी हेक्सोज मोनोफॉस्फेट पाथवे उससे हमें मिला यहाँ इराइथ्रोज फोर फॉस्फेट, यहाँ से हमारे Shikimic acid pathway में जाने के बाद यहाँ पर हमें मिल रहे हैं कुछ फ्लेवोनॉइड्स, वोलेटाइल ऑयल, और यहाँ कुछ मिल रहा है हमको एरोमेटिक अमीनो एसिड, और इसके द्वारा हमें यहाँ मिल रहे हैं एल्कलॉइड। ठीक है, ये आप सिंपल समझ रहे हो ना। और एसीटेट पाथवे में हमको यहाँ टर्पेनॉइड स्टेरॉइड्स मिल रहे थे, फिर यहाँ पर हमको एक साइकिल में फैटी एसिड मिल रहे थे, यहाँ पर भी हमको साइकिल में एल्कलॉइड्स मिल रहे थे। यानी कि यहाँ पर ये सारे के सारे जो पाथवेज हैं ये हमारी ह्यूमन लिविंग बींग्स के अंदर हो रहे हैं, यानी कि प्लांट्स वगैरह के अंदर हो रही हैं। तो अगर आप गौर करें, मतलब आपसे कोई पूछे कि भाई ये सही है कि नहीं है, आप क्या बताओगे? आप कह दोगे सही है। क्यों? क्योंकि आपने ये केवल स्टडी किया है, लेकिन क्या आपने एक्चुअल में यानी कि रियलिटी में इस चीज़ को देखा? किसी प्लांट के अंदर आपने देखा? आपने बस लिखा हुआ पढ़ा और आप मान लोगे कि ये सच्चाई है। आपने देखना भी तो होगा कि भाई है नहीं। मान लो कहीं चोरी हो गई और अगर कोई दूसरा बंदा कहते कि भाई उसने चुराया है, तो तब भी पुलिस को जो है उसके खिलाफ सबूत चाहिए, तभी वो मानेगा। ऐसे नहीं मानेंगे कि भाई उसने बोल दिया तो उसी ने चुराया होगा। उनको क्या चाहिए, सबूत चाहिए, या कोई वीडियो रिकॉर्डिंग या कुछ ऐसा चाहिए। सेम हमारे यहाँ फंडा होता है, हमने यहाँ स्टडी कर लिया, हम यहाँ सारा कुछ समझ रहे हैं कि भाई ग्लूकोज से हमारे ग्लाइकोलिसिस के होने के बाद हमको पायरुविक एसिड मिल रहा है, इसके बाद हमको एसीटेट पाथवे हो रहा है, यहाँ पर हमको इसके द्वारा एरोमेटिक अमीनो एसिड मिल रहा है, लेकिन क्या ये एक्चुअल में ऐसा ही हो रहा है कि नहीं है? इसी चीज़ को यानी कि हम इसकी रियलिटी को एक्चुअल में पता करते हैं कि क्या सच में ऐसा हो रहा है कि नहीं। जैसे आप एग्जांपल एक और समझो Shikimic acid pathway का है, तो यहाँ पर देखो स्टार्टिंग हमारे दो मटेरियल थे, एराइथ्रोज फोर फॉस्फेट और यहाँ था हमारा फॉस्फोइनोल पायरुवेट, और इन दोनों के द्वारा मिलकर हमारा फाइनली यहाँ पर एक Shikimic acid भी बना और आगे जाके हमारे कुछ अमीनो एसिड हमको मिले यहाँ पर। तो इनका कहने का मतलब यह है कि क्या एक्चुअल में ये हमारी पूरी साइकिल हुई वो हमारी इसी के द्वारा स्टार्ट हो रही है प्लांट के अंदर, कि इसी के द्वारा स्टार्ट हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि और कहीं से स्टार्ट हो रही हो, या फिर इसके द्वारा जो स्टार्ट हो रही है तो क्या इसका कार्बन यहाँ एंड में पहुँच रहा है कि इसका कार्बन यहाँ एंड में पहुँच रहा है। तो ये ऐसे बहुत से सवाल मन में आए। उसके बाद जो हमारा इंटरमीडिएट बीच के बन रहे हैं तो इसके अंदर ये कार्बन प्रेजेंट है, तो ये यहाँ से बना, ऐसा तो नहीं कहीं और से बना, क्या है एक्चुअल में ये इसी के द्वारा बन रहा है। तो ऐसे बहुत से मन में सवाल थे, तो उन्हीं सबको इन्वेस्टिगेट करना, यानी कि उन्हीं सबको हमें पता लगाना है इस वाले टॉपिक के अंदर कि क्या एक्चुअल में इसी के द्वारा हमारा ये बन रहा है Shikimic acid, इसी के द्वारा Shikimic acid, कहीं ऐसा तो नहीं है भाई Shikimic acid हमारा और किसी पाथवे से बन गया हो, इससे ना बना हो। तो ये सब चीज़ों का हमको जो है यहाँ पर पता लगाना होता है। और कुछ चीज़ें और होती हैं, जैसे आपको याद हो तो हमारा प्राइमरी मेटाबोलाइट से सेकेंडरी मेटाबोलाइट बन रहा था किसी भी प्लांट के अंदर, सिंपल सी बात है। तो उस प्लांट में कि ये हमारा सेकेंडरी मेटाबोलाइट बना है, मान लो हमारे ग्लाइकोसाइड्स बन गए या एल्कलॉइड्स बने हैं, वो एक्चुअल में हमारे प्लांट के किस जगह से बने हैं, कौन सी चीज़ से बने हैं, हमारे रूट से होते हुए बने हैं कि हमारे लीफ से बने हैं कि हमारे स्टेम से बने हैं। तो ऐसे भी बहुत सारे सवाल थे मन में। तो इन सभी सवालों को जो हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, पता लगा रहे हैं, सारा कुछ स्टडी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ हमारी किसके अंदर आएंगी, इस वाले टॉपिक के अंदर आएंगे। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे टॉपिक क्या है, कैसे है। अब आपके मन में एक सवाल अब आना चाहिए, ये सब आप समझ गए अब यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, Radioactive Isotopes एक्चुअल में क्या है, क्योंकि हम यहाँ पर क्या कर रहे थे, हमने क्या करना है, इन्वेस्टिगेशन करनी है किसकी, जो हमारे metabolic pathways हैं प्लांट के अंदर, उनको हमको इन्वेस्टिगेट करना है कि ये इंटरमीडिएट कहाँ से बने, किसके द्वारा बने, कैसे बन रहे हैं, प्रीकर्सर यही हमारा होगा कि और कुछ तो नहीं होगा, ये सब के बारे में पता करना है। लेकिन इन सबको हम पता किसके द्वारा करते हैं, अपने Radioactive Isotopes के द्वारा। तो अब हमको समझना है कि ये एक्चुअल में Radioactive Isotopes क्या है। तो उससे पहले हम यहाँ समझते हैं आइसोटोप के बारे में, ठीक है। चलिए, तो देखो आपको एक चीज़ पता होगी, आइसोटोप वगैरह के बारे में आपने पहले भी स्टडी किया होगा। तो देखो आइसोटोप क्या होता है, हमको पता है हमारा जो कोई भी मतलब एलिमेंट होता है उसकी दो चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं। जैसे मान लो मैंने हाइड्रोजन लिखा तो यहाँ पर और यहाँ पर, फिर मैंने यहाँ कार्बन लिखा यहाँ पर, अब यहाँ पर। अब आप लोग बस वीडियो को पुश कीजिए और सोचिए कि इसमें से कौन सा एटॉमिक मास है, कौन सा एटॉमिक नंबर और कहाँ पे पुट होता है। सोचिए ईमानदारी से, मतलब यहाँ कोई मैं टेस्ट वगैरह नहीं ले रहा, इससे आपको ये पता लगेगा कि आप कितने गड्ढे में हैं या कितने ऊपर हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम बिल्कुल बेसिक चीज़ें हट जाते हैं, मतलब बिल्कुल बेसिक दिमाग से निकल जाती हैं और ऐसे क्वेश्चन भी जो है जीपैट वगैरह या कहीं भी कॉम्पिटिशन में आ सकते हैं और आपको पता होना चाहिए। सबसे बड़ी बात क्या है, आप लोगों को ये चीज़ें पता होना चाहिए। तो देखो सिंपल सी बात है, ये जो हमारा यहाँ डिनोट किया गया ये हमारे होते हैं यहाँ पर एटॉमिक नंबर होते हैं, और जो ऊपर हमारे यहाँ पे जहाँ पे डिनोट किया गया ये हमारे क्या होते हैं, एटॉमिक मास होते हैं, ठीक है। तो ये इस तरह हमारा यहाँ पर डिनोट किया जाता है। अब बात आती है यहाँ पर आइसोटोप्स क्या होते हैं। तो आइसोटोप्स में क्या होता है कि मान लो ये हमारे एक हाइड्रोजन है, यहाँ एक और हाइड्रोजन है, यहाँ एक और हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन का जो एटॉमिक नंबर है वो तो हमारा वन है, लेकिन जो इनका मास है वो एक्चुअल में क्या हो सकता है, डिफर हो जाता है। जैसे हाइड्रोजन का नॉर्मली हमारा एक होता है, लेकिन अगर आइसोटोप बनाए तो यहाँ पे दो हो जाएगा, यहाँ तीन हो जाएगा। तो ये जो दोनों हैं हमारे, यानी कि हाइड्रोजन टू, हाइड्रोजन थ्री, ये हमारे क्या कहलाएंगे, ये हमारे कहलाते हैं आइसोटोप। यानी कि अगर हम सिंपली डिफाइन करें तो कह सकते हैं कि isotopes are those compounds और element which has a similar atomic number. उनके पास क्या है, एटॉमिक नंबर तो सिमिलर है, but they have different atomic mass और वेट। यानी कि उनका जो ये एटॉमिक मास है या वेट है वो हमारा क्या है, इनका डिफरेंट है। बाकी जो इनका एटॉमिक नंबर है वो हमारा क्या होता है, एकदम सिमिलर होता है। अब हम समझते हैं यहाँ पर आप समझ गए आइसोटोप्स क्या होते हैं। अब हमको रेडियो आइसोटोप भी पढ़ने हैं, क्योंकि भाई हमारा क्या है, मेन रेडियो आइसोटोप्स है। तो पहले समझो जो हमारे आइसोटोप्स होते हैं एक्चुअल में, वो हमारे दो टाइप्स में डिवाइड है यहाँ फर्दर। पहला हमारे यहाँ पर होता है स्टेबल आइसोटोप्स और दूसरे हमारे यहाँ पर क्या होते हैं, अनस्टेबल आइसोटोप्स। अब देखो स्टेबल आइसोटोप्स का मतलब सिंपल क्या है, देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा टू एच, ये मैंने कुछ एग्जांपल लिखी है। ये हमारे क्या करते हैं, रेडिएशन को इमिट नहीं करते हैं, और ये रेडिएशन को मतलब इमिट नहीं करते तो ये हमारे Radioactive नहीं हो सकते, क्योंकि जो कंपाउंड हमारे रेडिएशन को इमिट करते हैं वो हमारे Radioactive कहलाते हैं। अब आप कह रहे हो ये कहाँ से फंडा एकदम Radioactive वाला ये सब कहाँ से आ गया, फिकर नॉट, अभी मैं आपको सब बताऊंगा। पहले आप सिंपल ये समझो, जो हमारे आइसोटोप्स हैं ये फर्दर हमारे दो पार्ट्स में डिवाइड हैं, स्टेबल और अनस्टेबल। जो स्टेबल वाले हैं उनका काम क्या होता है, वो हमारे रेडिएशन को इमिट नहीं करते हैं, और जो हमारे अनस्टेबल वाले हैं वो क्या करते हैं, वो रेडिएशन को इमिट करते हैं। और इस वजह से जो, जो भी कोई भी मतलब एलिमेंट है वो हमारा अगर रेडिएशन को इमिट कर रहा है, यानी कि रेडिएशन को बाहर निकाल रहा है, रिलीज कर रहा है, तो वो चीज़ हमारी कहलाती है Radioactive आइसोटोप। और हमको यहाँ पर जो पता लगाना है वो हमको इन्हीं Radioactive Isotopes के द्वारा पता लगाना है। और हमारे इसमें कंपाउंड कौन से होते हैं, एग्जाम्पल जैसे कार्बन फोर्टीन, कार्बन थर्टीन स्टेबल में आ गया, कार्बन फोर्टीन हमारा आ गया अनस्टेबल यानी कि रेडियो आइसोटोप्स में। फिर हाइड्रोजन थ्री, हाइड्रोजन टू जो हमारा होगा यहाँ मास वाला वो हमारा स्टेबल में, थ्री वाला हमारा आ गया इसके अंदर।
फिर हमारे यहाँ पे एक फॉस्फोरस आ गया, फिर हमारे यहाँ आयोडीन है 131। तो इस तरह ये हमारे कुछ मैंने एग्जाम्पल लिखे हैं सारे नहीं, तो ये हमारे कहलाते हैं Radioactive Isotopes. अब आता है आपके मन में सवाल कि आखिर ये हमारे Radioactive चीज़ क्या है और क्या है। तो देखो हमको याद हो अगर तो जो हमारा एटॉमिक मास है यानी कि एटॉमिक वेट है वो हमारा दो चीज़ों से मिलकर बनता है। पहले हमारे होते हैं प्रोटीन और, सॉरी प्रोटॉन और फिर दूसरे हमारे होते हैं न्यूट्रॉन। तो प्रोटॉन न्यूट्रॉन इन दोनों की संख्या को मिला के हमारे यहाँ पर बनता है एटॉमिक मास, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं, अगर हम हाइड्रोजन का एग्जांपल लें तो नॉर्मली क्या है, इसका एक हाइड्रोजन ये है और एक ही वो है, यानी कि इस कंडीशन में क्या होगा, इसके पास हाँ एक प्रोटॉन होगा और जीरो नाइट्रोजन होंगे। फिर हम बात करें अगर दो हाइड्रोजन यहाँ पर, तो इसमें क्या होगा, यहाँ पर एक प्रोटॉन होगा और एक ही हमारा क्या होगा, यहाँ पर न्यूट्रॉन होगा, दोनों मिला के हमारे दो हो गया एटॉमिक मास। फिर हम बात करें तीसरे की, तो यहाँ पर क्या होगा, एक ही प्रोटॉन होगा, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, दो नाइट्रॉन सॉरी न्यूट्रॉन होंगे, न्यूट्रॉन होंगे। तो ये इस तरह से हमारा बनता है। अब बात आती है यहाँ पर भाई ये वाले दोनों तो स्टेबल हैं, लेकिन ये हमारा आखिर अनस्टेबल क्यों है? तो इसके पीछे इनका यहाँ पर हमारे जो न्यूट्रॉन है इनकी संख्या क्या है, इसके पास थोड़ी सी ज़्यादा है। अब इसके पास ज़्यादा है तो ये क्या करता है, अपने न्यूट्रॉन को मतलब अपने आप को स्टेबल करने के लिए, अपने आप को स्टेबल करने के लिए ये क्या करता है, यहाँ से इसको एमिट करता है। और ये हमारा किसकी फॉर्म में होता है, रेडिएशन की फॉर्म में क्या होती है, इनकी एमिट होती है, यानी कि यहाँ पर ये रेडिएशन की फॉर्म में बाहर निकलेगा इससे और ये खुद को क्या करेगा, स्टेबल बनाने की कोशिश करेगा। तो इसी चक्कर में यहाँ पर ये क्या करते हैं, हमारे रेडिएशन को एमिट करते हैं अपने आप को स्टेबल बनाने के लिए। तो इसीलिए ये कंपाउंड हमारे क्या कहलाते हैं, Radioactive Isotopes कहलाते हैं। अब मैं आगे आपको बताता भी जाऊंगा कैसे ये हमारे इस चीज़ में हेल्प कर रहे हैं। तो I hope कि आप लोग ये सारा समझ गए होंगे कि एक्चुअल में ये टॉपिक हमारा है क्या और हम इसको क्यों पढ़ रहे हैं, कैसे पढ़ रहे हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट हो तो आप एक बार फिर से वीडियो को देख सकते हैं। हो जाता है पहली बार में ऐसे थोड़े कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक समझ नहीं आते हैं, आप क्या कर सकते हैं फिर से एक बार रिवीज कर सकते हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ा के आपको सारा कुछ जो है अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। तो आप ये समझ गए कि ये टॉपिक हमारा एक्चुअल में कहना क्या चाहता है। अब जो हमारी ये चीज़ हो रही है, यानी कि जो मैंने अभी आपको बताया हम इसको इन्वेस्टिगेट करेंगे, इसके लिए भाई हमारे जैसे हमारे रियल लाइफ में क्या अलग अलग चीज़ें, सी बी आई है, पुलिस फोर्स है, फिर सी I D है और भी बहुत चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर भी कुछ इसी तरह की हमारी टेक्निक दी गई है जो हमारे इसको इन्वेस्टिगेट करेंगी। तो यहाँ पर टोटल हमारे पास क्या है, फाइव टेक्निक्स हैं। Tracer technique, grafting method, use of isolated organ and tissue, use of mutant strand और एंजाइमेटिक स्टडी। तो यहाँ पर जो हमारी सबसे मेन टेक्निक है वो हमारी यहाँ पर कौन सी है, ट्रेसर टेक्निक है। और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हमारा इसी टेक्निक का किया जाता है और यही टेक्निक को हमको जो है यहाँ पर डिटेल्स में स्टडी करना है। बाकी टेक्निक को हम यहाँ स्टडी नहीं करेंगे क्योंकि देखा जाए तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक नहीं है, लेकिन हाँ एग्जाम वगैरह में आने के इसके चांस होते हैं क्योंकि थोड़ा सा क्या है ये कॉम्प्लिकेटेड है। तो इतने में आप फर्स्ट क्लास जो है नंबर पा सकते हो, ठीक है। चलिए तो अब बात करते हैं जो हमारा ट्रेसर टेक्निक है, इसमें हम क्या करते हैं, इसी के अंदर हम जो है Radioactive Isotopes का यूज़ करते हैं। और हमारा हेडिंग में ही क्या था, utilization of radioactive isotope, यानी कि हमको यूज भी किसका करना है, Radioactive Isotopes का करना है। तो इस वजह से ये जो हमारा ट्रेसर टेक्निक है ये एकदम फर्स्ट क्लास हो जाती है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं ये ट्रेसर टेक्निक एक्चुअल में है क्या। तो देखो इसके नाम से ही आपको पता चला है ट्रेसर मतलब कुछ चीज़ यहाँ पर ट्रेस करना जैसा हो रहा है। और ट्रेस वर्ड आप लोगों को अगर मतलब जो लोग मूवीज़ वगैरह थोड़ी बहुत देखते होंगे, चोर पुलिस वाली या और कुछ वाली, या मनी हीस्ट वगैरह आप लोगों ने देखी होगी सीरीज, तो वहाँ पर एक्चुअल में हमारा होता क्या है, आपने देखा होगा जीपी मतलब एक जीपीएस लगा देते हैं किसी के भी ऊपर। तो अब क्या होगा, वो जहाँ जहाँ जाएगा वो ट्रैक हो जाता है एकदम, यानी कि हम लोगों को पता चलेगा कि वो कहाँ कहाँ घूम रहा है। तो इसी को हम बोलते हैं ट्रेस करना। अब इसी टेक्निक का यूज़ करते हैं हम यहाँ पर किसके लिए, अपने biogenetic स्टडी को वो करने के लिए, biogenetic स्टडी को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। अब कैसे करेंगे, तो इसके लिए मैं आपको एक पहले एग्जाम्पल बताता हूँ, then मैं यहाँ पे आपको उसको समझाऊंगा। अब लेट करो कि मान लो कोई एक जगह है, वहाँ पर एक बढ़िया सा एटीएम है जिसमें नया नया एकदम रुपए भरे पड़े हैं। अब यहाँ पर आए पांच चोर, कितने चोर, पांच चोर। उन्होंने क्या किया, मतलब पांच चोर थे, मतलब पूरे उस क्षेत्र में, उस एरिया में पर्टिकुलर पांच चोर थे, ठीक है, बाकी इतना आप जान लो। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पर चोरी हो जाती है रात में, अभी पता नहीं किसने की, यहाँ पर क्या हो जाती है, रात में चोरी हो जाती है और सारा का सारा माल चला जाता है एटीएम से। और आपको पता ही है मुँह वगैरह सब बांध के लोग करते हैं, कुछ नहीं, तो किसी को कोई पता नहीं चला कैसे क्या हुआ। तो अब क्या होता है, पुलिस वाले मतलब जितने भी, आपको पता है कोई भी चीज़ होती है तो सबसे पहले उसी पर शक जाता है जो इस काम में मतलब माहिर हो। तो ये पांचों के पांचों चोरों को जो है पुलिस स्टेशन बुलाया जाता है, ठीक है, उसके द्वारा, पुलिस वालों के द्वारा पुलिस स्टेशन ये आ जाते हैं। अब यहाँ पूछते हैं भाई कि आपने चोरी की, आपने, सभी लोग जो मना करते हैं, ठीक है। तो इनके पास क्या करते हैं, इनके पास एक आइडिया होता है, ये क्या करते हैं कि इन पांचों की जो बाइक होती है, यानी कि जिससे ये यहाँ आए होते हैं बाइक वगैरह से, उन पांचों की बाइकों पे क्या करते हैं, जीपीएस लगा देते हैं। पांचों पे क्या लगा दिया इन्होंने, जीपीएस ट्रैकर लगा दिया। अब क्या होता है, अब कहते हैं चलो कोई बात नहीं, लेकिन एक बात है कि आप पांचों अभी जो है गांव से, मतलब ये शहर छोड़ के नहीं जा सकते। सिंपल सी बात है भाई, क्या करते हैं, अगर कोई जाएगा तो उनको शहर छोड़कर वो जा नहीं सकते, उसलिए उनकी बाइकों पे और उनके ऊपर मतलब जगह जगह जो है वो लगा देते हैं, जीपीएस ट्रैकर लगा देते हैं उनके लिए। अब पुलिस वाले कहते हैं चलो कोई आपको कोई नहीं जाओ, लेकिन गाँव छोड़ के कोई नहीं जाएगा, मतलब शहर छोड़ के कोई नहीं जाएगा, सब मान जाते हैं। लेकिन आपको एक बात याद होगी कि जो चोरी करता है भाई उसको तो जल्दी जल्दी ये रहता है कि हम यहाँ से निकल जाएं, हम इस शहर से दूर भाग जाएं सभी जगह। तो जो एक्चुअल में यहाँ पांचों के ऊपर उन्होंने ट्रैकर लगा चुके हैं, उनकी कार पे सब जगह नजर लगा चुके हैं, नज़र भी रखी हुई है। तो अब क्या करते हैं, वो बस बैठ के और मोबाइल में क्या करते हैं, इन्वेस्टिगेट करते हैं कौन कहाँ जा रहा है, कैसे जा रहा है। तो अब आपको पता है जिसने भी चोरी की होगी भाई थोड़ा सा डरेगा और उसका मतलब यही रहता है कि जल्दी से जल्दी हम यहाँ से क्यों खिसक लें, निकल लें इस जगह से। तो जो हमारा एक्चुअल में इन पाँच पाँच चोरों का, वो क्या करेगा, वो यहाँ से जाएगा और गाँव की तरफ मतलब या तो bus stand, railway station, airport, कहीं ना कहीं से जो भागने की कोशिश करेगा। अब यहाँ पर लगा जीपीएस, तो पुलिस वाले क्या कर लेंगे, इस चीज़ को ट्रैक कर लेंगे कि इसमें से एक ऐसा बंदा था जो क्या कर रहा था, हमारा दूर जा रहा था भागता हुआ। तो यहाँ पर उसने क्या किया, पुलिस वाले ने उन चीज़ों को ट्रैक कर लिया, यानी कि उन्होंने पता लगा लिया कि हाँ यहाँ पर मान लो ई वाला था, तो उन्हें पता लगा लिया कि जो ई वन नाम का बंदा है वो हमारे एक्चुअल में चोर है, क्योंकि वो क्या जा रहा है, छोड़ के जा रहा है, मतलब सब चीज़ें विदाउट कोई परमिशन के। तो यहाँ पे आपने देखा उन्होंने जीपीएस का मदद करके, जीपीएस की हेल्प से एक ट्रैक कर लिया उस चोर बंदे को। तो इसी तरह से हमारी कोई यहाँ पर ट्रेसर टेक्निक का काम होता है। इसमें हम क्या करते हैं, मैं सिंपली आपको बताता हूँ, एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं अपनी Shikimic acid Pathway की। तो देखो Shikimic acid ये पाथवे हमारा सिंपल सा फंडा है। चलिए तो अब हमको पता लगाना है कि जो हमारा ये है एराइथ्रोज फोर फॉस्फेट है, क्या इसी के द्वारा हमारे ये Shikimic acid बन रहा है। लेट करो, वैसे तो हम लास्ट वाला लेंगे सेकेंडरी मेटाबोलाइट, लेकिन एग्जाम्पल के लिए मैंने मान लो ये ले लिया कि क्या हमारा इसी के द्वारा ये बन रहा है। तो हम इसमें क्या करते हैं कि जो हमारा ये कार्बन है इस पर हम इसको क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। रिप्लेस मतलब क्या है, हम यहाँ पर इसमें एक Radioactive Isotopes लगा देते हैं, यानी कि कार्बन 14 लगा देंगे यहाँ पर। तो हम क्या करते हैं, लेट करो हमने यहाँ पर क्या किया, इसमें कार्बन 14 अपना एक कंपाउंड बदल दिया। तो अब बस इसको हम चलने देंगे। तो अब क्या हुआ, ये दोनों मिले, ये रिएक्शन हुई, यहाँ पर ये हुआ, यहाँ पर ये हुआ, ये सब होने के बाद अगर यहाँ पर ये कार्बन 14 वाला कंपाउंड यहाँ से इधर वापस आ गया इस वाले कार्बन पे या किसी कार्बन पे, तो हम समझ जाएंगे कि हाँ जो हमारे ये Shikimic acid है वो हमारा इसी के द्वारा बना है। और अगर ये इस पर नहीं आता है तो हम समझ जाएंगे कि यहाँ पर इसका जो ये था या तो ये बाहर निकल चुका है या हमारा इसके द्वारा ये Shikimic acid नहीं बना, हमारा किसी और के द्वारा बना होगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर भी जो है ट्रैक करते हैं एक तरह से, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो हमारे एलिमेंट्स है उसको हम रेडियो आइसोटॉप्स की जगह पर बदल देते हैं, रेडियो आइसोटॉप्स को उसकी जगह लगा देंगे। और जब वो हमारा पूरा का पूरा सिस्टम करके जाएगा तो अगर वो यहाँ पर मिल जाता है, इसका मतलब क्या है कि हाँ इस यही हमारा मतलब रिस्पॉन्सिबल है इसको बनने के लिए। और अगर ये हमारा इसमें नहीं लगता है तो हम समझ जाएंगे कि यहाँ पर कुछ और गड़बड़ है या किसी और की तरह से ये हमारा बन रहा है। और इसी तरह हम इसको आगे भी फर्दर चेक कर सकते हैं। तो ये आपको दिख रहा होगा ये सारा जा रहा है और एंड में मान लो जो फिनाइल एनिलीन और टायरोसिन है जो हमारे क्या है, हमारे यहाँ पर एरोमेटिक अमीनो एसिड्स, अमीनो एसिड्स हैं। तो अगर मान लो यहाँ पर ये आ गया तो हम समझ जाएंगे कि जो हमारा एराइथ्रोज फोर फॉस्फेट है इसका जो एक्चुअल कंटेंट वो हमारा यहाँ पर टायरोसिन में आया है और इसका जो आया है वो हमारा यहाँ आया है। तो बस इतना समझो कि एक तरह से हम यहाँ पर ट्रैक कर रहे हैं कि क्या एक्चुअल में इस चीज़ से ये हमारा बन रहा है कि नहीं बन रहा। अगर मान लो ये फोर्टीन कार्बन इधर ना आके इधर ना आके कहीं नहीं निकला तो समझ जाएंगे कि ये भाई इसका पार्ट ही नहीं है, ये हमारा कहीं और से बनकर आ रहा है। तो इस तरह हम यहाँ पर सारा का सारा अपना जो ट्रेसर टेक्निक है उसका हम यूज़ करते हैं। इस तरह हम सारी चीज़ें पता करते हैं। और पता क्यों करते हैं, हमको भाई इन्वेस्टिगेट करना अपनी प्राइमरी मेटाबोलाइट, सेकेंडरी मेटाबोलाइट, उसकी जगह को पता लगाना है कि आखिर कौन सी जगह हमारी ये साइकिल चल रही है, कौन सी जगह ये पाथवे चल रहा है और कौन कौन से प्रीकर्सर हैं जो इसमें एक्चुअल में इसमें काम कर रहे हैं। ये सारी चीज़ें हमको यहाँ जो है पता लगानी पड़ती हैं। तो ट्रेसर टेक्निक आप देसी भाषा में बिल्कुल समझ गए। अब हम थोड़ा इसमें टेक्निकल टर्म में देखते हैं। तो ट्रेसर टेक्निक आप मैंने पूरा समझा दिया, डेफिनेशन लिखी है। बाकी यहाँ पर हम क्या करते हैं, ट्रेसर जो हमारे Radioactive कंपाउंड है उसका हम यूज़ करते हैं अलग अलग के लिए। अब समझो क्या कैसे, तो मान लो कोई हमारा प्रोटीन, एल्कलॉइड या अमीनो एसिड्स हैं, इसकी अगर हमें पता लगाना है तो हम वहाँ पर नाइट्रोजन के आइसोटोप्स का यूज़ करेंगे। और अगर हमको यहाँ ग्लाइकोसाइड्स का पता लगाना है तो हम यहाँ पर ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर या कार्बन का मतलब यहाँ पर हम यूज़ करेंगे आइसोटोप। और अगर हमें टर्पेनॉइड्स का पता लगाना है तो हम यहाँ पर ऑक्सीजन एटम का जो है यूज़ करेंगे एज अ रेडियो आइसोटोप। तो इस तरह से हम यहाँ पर डिफरेंट चीज़ों के लिए डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास Radioactive Isotopes प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब हम समझते हैं steps involve in tracer technique, यानी कि जो हमारी ये ट्रेसर टेक्निक है इसको मतलब कैसे कैसे हमारी होगी, इसके अंदर कुछ हमारे स्टेप्स आते हैं तो उनको यहाँ पर हम समझेंगे। उससे पहले एक और बात, जैसे आप लोगों को ये तो मैंने बता दिया कि मतलब इसको हम पढ़ते क्यों हैं, हमको चीज़ें पता लगानी पड़ती हैं कहाँ से कैसे। बाकी इसमें हम एक चीज़ और पता लगाते हैं, वो होती है हमारी एग्जैक्ट साइट ऑफ एक्शन, यानी कि हमारे जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है वो हमारे कहाँ बने उसकी एग्जैक्ट साइट क्या है। जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बताऊँ, ये हमारा प्लांट है और इसके अंदर हमारा मान लो प्राइमरी मेटाबोलाइट यहाँ पर जनरेट हो गए। अब हमारे ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट जो हमारे बनेंगे वो एक्चुअल में कैसे बनेंगे और कौन सी साइड में बनेंगे। जैसे मान लो यहाँ से हमारे बने और यहाँ से हमारा ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट बन गया। तो हमको ये पता लगाना है कि इस प्लांट के अंदर कौन सी जगह हमारे जो सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है वो हमारे बनेंगे। अब मैं आपको इसको बताऊँ कैसे आप पता लगा सकते हो। तो मान लो आपने क्या किया, कार्बन 14 का आपने कंपाउंड एक जगह यहाँ पे फिट कर दिया, एक जगह आपने यहाँ लीव्स में डाल दिया, एक आपने स्टेम में डाल दिया, एक आपने और कहीं पे डाल दिया। तो इस तरह आपने कार्बन 14 जो हमारा Radioactive Isotopes था वो आपने दो चार जगह डाल दिया। अब यहाँ पर क्या हुआ, हमारा जैसे ही वो बन जाता है सेकेंडरी मेटा, मान लो यहाँ पर हमारा ग्लाइकोसाइड्स बन गया, फिर हम क्या करेंगे, उस ग्लाइकोसाइड्स को आइसोलेट करेंगे, यानी कि बाहर निकालेंगे। और बाहर निकालने के बाद फिर हम उसको क्या करेंगे, वहाँ पर चेक करेंगे। और अगर वहाँ पर हमको क्या मिला, यहाँ पर कार्बन 14 अगर हमको यहाँ कहीं पे दिख जाता है, इसका मतलब क्या है कि ये इन चारों जगह में से या तो लीव से आया यहाँ से यहाँ से। और अगर हमें इसमें भी पता लगाना हो, जैसे ऐसा नहीं अगर हमको यहाँ और भी चीज़ें पता लगानी हो तो हम इसमें एक काम और कर सकते हैं। हमने यहाँ पर मान लो कार्बन 14 डाल दिया, यहाँ हमने नाइट्रोजन वाला आइसोटोप डाल दिया, यहाँ हमने हाइड्रोजन वाला डाल दिया, या हमने और कोई डाल दिया, या मान लो यहाँ हमने स्टेबल वाले भी कभी कभी यूज़ कर लिए तो हमने कार्बन थर्टीन डाल दिया। तो इस तरह हमने अलग अलग जगह पर अलग अलग आइसोटोप्स को डाल दिया। तो अब क्या करेंगे, जैसे ही हम यहाँ पर इसको मतलब आइसोलेट करेंगे, निकालेंगे, चेक करेंगे, अगर यहाँ पर हमारा थर्टीन निकलता है तो मान लो हमने यहाँ से लिया थर्टीन यहाँ डाला, मतलब ये हमारा क्या है, स्टेम से बना है। अगर मान लो यहाँ फोर्टीन मिला, इसका मतलब क्या है, ये हमने रूट्स में डाला था, मतलब यहाँ पर क्या है, ये जो हमारा बना है ये हमारा रूट्स से होता हुआ बना है। अगर ये हमारा लीव्स में हमने डालना ऑक्सीजन डाला था और वहाँ से अगर हमको यहाँ पे ऑक्सीजन मिल जाता है, ऑक्सीजन इतना, तो हम समझ आएंगे कि हाँ ये हमारा ऑक्सीजन के द्वारा बना है। तो इस तरह हम एक जगह पर मतलब ट्रैकिंग करके एक तरह से वहाँ पर हमने एक तरह से जीपीएस लगा दिया है और वो चीज़ अगर हमारे यहाँ पहुँच जाएगी तो हम पता लगा सकते हैं कि हाँ ये इस जगह पर ये वाला जो हमारा सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स है वो हमारा जनरेट हुआ था, इस जगह से हमारा ये बना था। तो इस तरह हम सारा कुछ यहाँ पर जो है समझते हैं। ओके, चलिए अब हम समझते हैं step involve in tracer technique. तो यहाँ पर हमारे जो है टोटल चार स्टेप हैं, बहुत ही ईजी वे में सिंपली समझते हैं। पहला हमारा है प्रिपरेशन ऑफ लेबल्ड कंपाउंड। तो यहाँ पर आपको मैंने बताया क्या हम Radioactive Isotopes या हम सिंपल आइसोटोप्स का यहाँ पर यूज करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, उस जो आइसोटोप्स है उसको हमें प्रिपेयर करना पड़ेगा। भाई सिंपल सी बात है भाई, आपको अगर कोई चीज़ चाहिए तो पहले आपको वो चीज़ बनानी पड़ेगी, तभी तो आप उससे कोई काम करोगे। हाँ, मान लो आपको अगर आ, कुछ भी लिखना है तो आपको पहले पेन लानी पड़ेगी, पेन लेके आओगे तभी तो आप उसके द्वारा कुछ लिख सकते हो। सेम हमारा यहाँ है कि अगर हमें वो लेबल्ड कंपाउंड यानी कि जो Radioactive कंपाउंड है उसका यूज़ करना है तो पहले हमें उसको बनाना पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास नॉर्मली तो प्रेजेंट है लेकिन वो बने हुए नहीं है। तो उसको बनाने के लिए हमारे पास एक प्रोसेस होती है, इसको हम बोलते हैं बम्बार्डिंग मेथड। तो इसके द्वारा न्यूक्लियर फिजन, न्यूक्लियर रेडियो, ये सब करने के बाद करने के बाद हमारा फाइनली क्या है, यहाँ पर Radioactive का जो हमारा कंपाउंड होता है वो हमारा यहाँ पर फॉर्म होता है। इसके लिए बहुत सी बातें हैं, एग्जाम्पल भी मैंने आपको यहाँ लिख रखे हैं, आप पढ़ लेना अच्छे से। तो यहाँ पर हमारा जो है फाइनली प्रिपेयर हो जाता है। Then हम क्या करते हैं, उसको हम इनकारपोरेशन ऑफ लेबल्ड कंपाउंड, यानी कि अब जो हमारा लेबल्ड कंपाउंड बन गया है उसको हम उस प्लांट के अंदर इंसर्ट करते हैं। किसके अंदर, यहाँ पे मान लो हमारा कोई सेकेंडरी मेटा सॉरी जो हमारे Radioactive कंपाउंड है वो हमारे यहाँ पर फॉर्म हो गए। फिर हम क्या करेंगे, इस प्लांट के अंदर उसको इंट्रोड्यूस करेंगे, प्लांट के अंदर डालेंगे, तभी तो भाई ये अपना आगे जाके काम करेगा। तो इसको हम क्या करते हैं, कुछ हमारे पास मेथड है जिसके द्वारा हम इसको यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। पहला हमारा है रूट फीडिंग। तो रूट फीडिंग का सिंपल मतलब है कोई हमारा प्लांट है तो उसके रूट में हम क्या करें, यहाँ पर जो हमारा जो radioactive कंपाउंड्स है या जो हमारे isotopes हैं उसको हम यहाँ पर इंसर्ट करेंगे, किसमें, उसकी जड़ में इंसर्ट करेंगे। फिर ठीक है, दूसरा हमारा यहाँ पर मेथड आता है स्टेम फीडिंग। तो स्टेम फीडिंग में हम क्या करते हैं, यहाँ पर जो हमारा स्टेम है, यहाँ पर तना है, इसके अंदर हम क्या करते हैं, अपना जो radioactive कंपाउंड है उसको यहाँ पर फिल करेंगे। थर्ड हमारे यहाँ पर आता है डायरेक्ट इंजेक्शन। तो डायरेक्ट इंजेक्शन का मतलब क्या है, यहाँ पर हम सिरिंज में भरेंगे उस सॉल्यूशन को और उस सॉल्यूशन को हम कोई भी अपनी जो होलो स्टेम होते हैं, थोड़ी सी जगह खाली वहाँ पर होती है, उस जगह पर हम उसको फिल कर देंगे। और यहाँ पर चौथा हमने ले लिया spray spraying technique, spray technique. इसका मतलब क्या है कि जो हमारा प्लांट्स है इसके लीव्स के ऊपर हम क्या करेंगे, स्प्रे मार देंगे इस तरफ, फुस, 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 डियो सारा चैन से डियो। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर स्प्रे मार देंगे। तो अब क्या होगा, जो हमारे लीव्स हैं, जो पत्तियाँ हैं, वो क्या करेंगे, उस सॉल्यूशन को एब्जॉर्ब कर लेंगे अपने अंदर और then वो क्या करेंगे, वहाँ पर जाके यूज होने लगते हैं। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, चार तरीके से हम किसी भी प्लांट के अंदर उस चीज़ को इंसर्ट कर सकते हैं। अब आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन तो आना चाहिए कि हम ये इंसर्ट कर रहे हैं लेकिन ये आखिर होता क्या है। तो देखो, जैसे ही मान लो ये हमारा प्लांट है, हमने यहाँ पर इस वाले को ही हमारा ये मान लो और radioactive कंपाउंड हमने इसको यहाँ पर क्या किया, फिल किया। तो वो पता है क्या करता है, वो जैसे ही जाएगा वो यहाँ पर जो हमारे और कंपाउंड है उसके साथ यहाँ पर घुल मिल जाएगा और then ये जो हमारा बाहर से आया हुआ कंपाउंड है ये भी हमारा उसका जो metabolic pathway है उसमें भाग लेगा, उसमें इंट्रोड्यूस हो जाएगा। यानी कि अब जो Shikimic acid हमारी साइकिल चल रही होगी या कोई सी साइकिल चल रही होगी पाथवे, तो उसमें हमारी ये चीज़ भी क्या होगी, इन्वॉल्व हो जाएगी, ये चीज़ भी उसमें क्या लेगी, अपना हाथ बटाएगी। तो इस तरह से ये हमारा सारा का सारा सिस्टम होता है, हम इसको इंट्रोड्यूस कर देते हैं, ये हमारा सारा का सारा यहाँ पर फंडा हो गया। अब तीसरी हमारी यहाँ पर चीज़ आती है separation and isolation of labile compound. तो सेपरेशन आइसोलेशन का मतलब यहाँ पर सिंपल क्या है, अब हम उसको क्या करेंगे, जैसे मान लो हमारे आठ दस दिन करीब लगते हैं और हमारे यहाँ पर मान लो सेकेंडरी मेटाबोलाइट जनरेट हो गया, तो उसको हम क्या करेंगे, अब हम उसको सेपरेट करेंगे बाहर निकाल कर और उसको आइसोलेट करके हम अलग रख लेंगे। अब उसके बाद हम उसको आइसोलेट कर लेंगे तो ये हमारा थर्ड थर्ड स्टेप में आ जाएगा। कुछ प्रोसेस मैंने आपको जैसे इन्फ्यूज़न हो गया, मैसेरेशन हो गया, ये बहुत सी चीज़ें हैं जिसमें हम एल्कलॉइड्स, ग्लाइको, इसके लिए हम ये सब सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ लिख दिया, आप पढ़ लेना। अब हम क्या करते हैं, फोर्थ हमारा है determination of nature of metabolites in various biochemical fraction. तो हमने यहाँ पर इसको आइसोलेट कर लिया। अब हम इसको भाई क्या करेंगे, डिटर्मिनेट करेंगे कि क्या एक्चुअल में इसके अंदर हमारा radioactive कंपाउंड आया है कि नहीं आया है। आ, इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिटरमाइन करेंगे। तो डिटरमाइन करने के लिए भी हमारे पास यहाँ पर कुछ टेक्निक्स हैं, जैसे हमारा हो गया गीजर मलर काउंटर, और यहाँ पर हो गया साइंटिलेशन, फिर ionisation chamber, mass spectrophotometer, NVR. तो ये कुछ हमारी टेक्निक्स है, हमको इतना ज़्यादा डिटेल्स में नहीं जानना, बस हमारा ये कैसे होता था ये मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। कुछ बातें और हैं, जैसे आपने आपके मन में भी सवाल आ रहा होगा कि हमने इसको आइसोलेट कर लिया मान लो, फिर हमने चेक किया तो हमको पता कैसे चलता है। तो देखो यहाँ पर ये मान लो फिनाइलएलानिन है, यहाँ हमारा टायरोसिन है। तो मान लो अगर किसी पर भी हमारा यहाँ पे मान लो हमने कार्बन फोर्टीन था, मतलब ये एक क्या हो गया, अब ये भी हमारा हो गया radioactive टायरोसिन, यानी कि ये पूरा का पूरा कंपाउंड हमारा radioactive टायरोसिन हो गया। अब हम इसको क्या करेंगे, जो हमारे अलग अलग इंस्ट्रूमेंट है यहाँ पर मैंने आपको दिखाई, जैसे गीजर मलर हो गया, साइंटिलेशन हो गया, ये सभी हमारे रेडियो एक्टिविटी के लिए थोड़े से सेंसिटिव होते हैं। तो अगर हम यहाँ पर मान लो हमने फिनाइल इसमें डाला, कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन हमने अगर टायरोसिन को डाला और यहाँ पर कोई फर्क पड़ रहा है, इसका मतलब यहाँ पर हमारा radioactive वाला कंपाउंड प्रेजेंट है। और इसी तरह से हम पता कर लेते हैं कि यहाँ पर इन इन वाले हमारे इंस्ट्रूमेंट के अंदर कि एक्चुअल में ये हमारा radioactive है कि नहीं है। और अगर ये radioactive है मतलब इसमें हमारा कौन सा radioactive है, कार्बन फोर्टीन है, और कार्बन फोर्टीन हमने डालता है इराइथ्रोज में, मतलब ये हमारा इराइथ्रोज की चीज़ें यहाँ तक आ रही हैं। तो इस तरह हम सारी चीज़ों को जो है यहाँ पर पता लगाते हैं। तो I hope आप लोगों को ये सारा कुछ समझ आ गया होगा। अब हमारी जो है यूनिट फर्स्ट की कंप्लीट हो चुकी है। अब आप कमेंट करके बताइए आपको ये सब कैसा लगा और आपको और चाहिए फर्दर किसका चाहिए, कैसा चाहिए, आप कमेंट करके हमें सारा कुछ बताइए और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। तो मिलते हैं बस आपसे बहुत जल्द, तब तक friend thank you, take care and आपसे लोग अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।